इस करंट अफेयर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 5 अगस्त तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधी यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Which bank has appointed Auguste Tano Koume as the country director for India? किस बैंक ने अगस्टे तानो कोमे को भारत का कंट्री डायरेक्टर नियुक्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है वर्ल्ड बैंक। तो जानिएगा, वर्ल्ड बैंक ने अगस्टे तानो कोमे इनको भारत में कंट्री डायरेक्टर नियुक्त किया है। आपको बता दें जो अगस्टे हैं ये कोट डिवोर से हैं, इस कंट्री से हैं, और ये बांग्लादेशी इकोनॉमिस्ट जुनैद कमल अहमद इनको रिप्लेस कर रहे हैं, जिन्होंने कि अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा कर लिया है। आपको जानना चाहिए, इस अपॉइंटमेंट से पहले जो अगस्टे हैं ये वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर रहे तुर्की में, यानी कि टर्की में। वर्ल्ड बैंक के बारे में आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट डेविड मालपास हैं, हेडक्वार्टर्स वाशिंगटन डीसी यूनाइटेड स्टेट्स में है और हाल ही में नए चीफ इकोनॉमिस्ट बने हैं इंदरमीत गिल। एक सितंबर 2022 से इनका कार्यकाल शुरू होगा। साथ ही हमने वर्ल्ड बैंक से संबंधित दो महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हाल ही में देखे थे एमसीक्यूज फॉर्मेट में, उनको रिवाइज कर लेते हैं। तो भारत में इंडिया का जो रेलवे लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको मॉडर्नाइज करने के लिए वर्ल्ड बैंक ने 245 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। साथ ही भारत में हेल्थ और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को सपोर्ट करने के लिए वर्ल्ड बैंक ने 1.75 बिलियन यूएस डॉलर का सपोर्ट भी भारत को दिया है। India's Tejaswin Shankar bagged bronze medal in which sport event at Commonwealth Games 2022? Bharat के तेजस्विन शंकर ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में किस खेल आयोजन में कांस्य पदक जीता? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है हाई जंप। देखिए, आपको जाना चाहिए Indian high jumper Tejaswin Shankar Delhi से हैं। इन्होंने इतिहास रचा है क्योंकि ये पहले इंडियन बन गए हैं जिन्होंने कि कॉमनवेल्थ गेम्स के इतिहास में हाई जंप में कोई मेडल जीता है भारत की ओर से। तो आपको जानना चाहिए जो कॉमनवेल्थ गेम्स चल रहे हैं 2022 के, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। यहाँ पर 2.22 मीटर्स की बेस्ट जंप इन्होंने लगाई है।
आपको बता दें, सबसे पहले इनको इस इवेंट में भेजा नहीं जा रहा था, तो इन्होंने केस किया दिल्ली हाई कोर्ट में। तो इन्होंने लड़ाई लड़ी अपने लिए। इन्होंने कहा कि मैं, मैंने जो क्वालिफाई जो क्वालिफ मैंने क्वालिफाई किया था, जो यहाँ पर पहले क्वालिफ क्वालिफिकेशन चलते हैं ना भारत में, उसके बाद भेजा जाता है किसी इवेंट में, कि मैंने क्वालिफिकेशन मार्क अपना पूरा किया और उसके बाद ही मुझे कॉमनवेल्थ गेम्स से नहीं भेजा जा रहा है। दिल्ली हाई कोर्ट में इन्होंने केस लड़ा एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के अगेंस्ट। उसके बाद फिर इन्हें भेजा गया कॉमनवेल्थ गेम्स में, क्योंकि बात इनकी सही थी। अब देखिए इन्होंने यहाँ पर मेडल जीता है। बाकी अदर मेडल विनर्स देख लेते हैं किस किस ने जीता। और इंडियन वेट लिफ्टर्स हैं लवप्रीत सिंह, इन्होंने 109 केजी में पंजाब से हैं, और गुरदीप सिंह ये भी पंजाब से, इन्होंने 109 प्लस केजी कैटेगरीज में ब्रॉन्ज मेडल्स जीते हैं। सौरभ घोषाल वेस्ट बंगाल से, इन्होंने भी ब्रॉन्ज मेडल जीता है मेंस सिंगल्स स्क्वैश इवेंट में, इन्होंने इंग्लैंड के जेम्स विलस्टॉप को हराया है। साथ ही भारत की जूडोका तुलिका मान दिल्ली से हैं, इन्होंने 78 केजी में सिल्वर मेडल जीता है। Air India has decided to allow its pilots to fly till what age? Air India ने अपने पायलटों को किस उम्र तक उड़ान भरने की अनुमति देने का फैसला किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है 65। आपको जानना चाहिए DGCA यानी कि directorate general of civil aviation, इसने एयर इंडिया जो कि टाटा ग्रुप की एयरलाइन है, तो इसके पायलट्स को पैंसठ साल तक फ्लाई करने का जो है लाइसेंस दे दिया है। इससे पहले जो एयर इंडिया में जो रिटायरमेंट एज है ये 58 इयर्स रही है। लेकिन आपको बता दें कि 65 एज तक जो पायलट्स हैं वो फ्लाई कर सकते हैं, ये एक कॉमन स्टैंडर्ड है यदि हम मोस्ट एयरलाइंस की बात करें उनमें। एयर इंडिया के MD and CEO Campbell Wilson हैं, आपको जानना चाहिए। Who assumed charge as Principal Director General of Press Information Bureau? Press सूचना ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा सत्येंद्र प्रकाश। तो देखिए प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो ने सत्येंद्र प्रकाश को PIB का यानी कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया है। इससे पहले ये सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन में प्रिंसिपल डायरेक्टर की पोजीशन पर रह चुके हैं और ये इस पोजीशन पर PIB के डायरेक्टर जनरल की पोजीशन पर जयदीप भटनागर इनको सक्सीड करेंगे। आपको ये जानना चाहिए जो PIB के प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल होते हैं यानी कि जो हेड होते हैं, यही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रिंसिपल स्पोक्स पर्सन होते हैं। तो अब कौन हुए principal spokesperson? Satyendra Prakash.
What name has been given to the point 5140 at Dras in Kargil to commemorate the victory of Indian Armed Forces in Operation Vijay? Operation Vijay में भारतीय सशस्त्र बलों की जीत के उपलक्ष्य में कारगिल के द्रास में पॉइंट 5140 को क्या नाम दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है गन हिल। तो देखिए ऑपरेशन विजय के दौरान इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की जो विक्ट्री हुई, जो जीत हुई और यहाँ पर जो सुप्रीम सेक्रीफाइस दिया हमारे जवानों ने, तो उसको ट्रिब्यूट देने के लिए कारगिल के द्रास में पॉइंट फाइव वन फोर जीरो इसको गन हिल नाम दिया गया है। आपको बता दें जो द्रास है नेशनल हाईवे वन पर जोजिला पास कारगिल सिटी इन दोनों के बीच में है और इसे द गेटवे टू लद्दाख बोला जाता है। दस हज़ार आठ सौ फीट की हाइट पर है। छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे की बात है जब इंडियन आर्मी ने अनाउंस किया कि हमने ऑपरेशन विजय पूरा कर लिया है और पाकिस्तान को खदेड़ दिया है। कहाँ पर? जो कारगिल में चल रहा था ये सब। Which state will launch its own e taxi service? कौन सा राज्य अपनी ई टैक्सी सेवा शुरू करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है केरल। तो देखिए केरल गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि अपना खुद का ई टैक्सी सर्विस शुरू करेगा और इसका नाम होगा केरल सवारी। और आपको बता दें भारत में किसी राज्य द्वारा इस तरह की पहल शुरू की गई है, तो केरल पहला राज्य बना है जिसने इस तरह की कोई पहल शुरू की गई है जिसमें अपनी ये ई टैक्सी सर्विस लॉन्च कर रहा है। केरल के बारे में तो आप जानते हैं गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान है, खान है, कैपिटल तिरुवनंतपुरम है, चीफ मिनिस्टर पिनरई विजयन है। केरल से संबंधित हमने एक और महत्वपूर्ण करंट अफेयर ये देखा था कि केरल फर्स्ट स्टेट बन गया है जिसकी अपनी इंटरनेट सर्विस है। West Bengal has decided to carve out how many new districts including Sundarbans. पश्चिम बंगाल ने सुंदरबन सहित कितने नए जिले बनाने का फैसला किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है सेवन। तो देखिए जो वेस्ट बंगाल की सरकार है यानी कि ममता बनर्जी की जो सरकार है, इन्होंने सात नए डिस्ट्रिक्ट बनाने का डिसीजन लिया है। और इस सात डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन होंगे अब? सुंदरबन, इचमाटी, रानाघाट, बिष्णुपुर, जांगीपुर और बहरामपुर। और एक और डिस्ट्रिक्ट होगा वो बसीरहाट रीजन से बनेगा उसका नाम। आपको बता दें इससे पहले तेईस डिस्ट्रिक्ट होते थे वेस्ट बंगाल में और अब सात नए डिस्ट्रिक्ट बनने के साथ ही तीस टोटल डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे।
वेस्ट बंगाल से संबंधित हमने जो हाल ही में करंट अफेयर्स देखे उन्हें देख लेते हैं। मणिपुर के गवर्नर ला गणेशन, ये वेस्ट बंगाल के गवर्नर के तौर पर कार्य कर रहे हैं। एडिशनल चार्ज इनको दिया है क्योंकि जो वेस्ट बंगाल के गवर्नर है अब तक जब जगदीप धनखड़, ये वाइस प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं, इलेक्शंस लड़ रहे हैं एनडीए की ओर से। सिक्किम और वेस्ट बंगाल इन दोनों ने ही टूरिज्म को लेकर एग्रीमेंट साइन किया है। साथ ही आपको जानना चाहिए वेस्ट बंगाल में इंटरनेट एक्सचेंज पॉइंट्स इनोग्रेट किए गए हैं दुर्गापुर और बर्धमान में। Who has been appointed as the Central Vigilance Commissioner? केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा सुरेश एन पटेल। तो देखिएगा विजिलेंस कमिश्नर हैं सुरेश एन पटेल, अब ये सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बनाए गए हैं। इनको शपथ दिलाई है प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में। आपको बता दें अब तक जो मिस्टर पटेल हैं ये एक्टिंग सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के तौर पर कार्य कर रहे थे और अब ये पूरी तरह से सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बना दिए गए हैं। अच्छा, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के अलावा इसमें विजिलेंस कमिश्नर्स भी होते हैं। ये कौन बनाए गए हैं? अरविंद कुमार जो कि फॉर्मर इंटेलिजेंस ब्यूरो चीफ हैं और प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, ये दोनों ही विजिलेंस कमिश्नर्स बनाए गए हैं। इसी के साथ अब जो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन कमीशन होती है हमारी, ये अपनी फुल स्ट्रेंथ पर आ गई है, यानी कि एक तो central vigilance commissioner plus two vigilance commissioner, तो ये स्ट्रेंथ होती है इसकी। Who has been appointed as a director in the Prime Minister's Office PMO? प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ में निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा श्वेता सिंह। आपको जानना चाहिए यूनियन गवर्नमेंट ने Indian foreign service officer Shweta Singh को प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस पीएमओ में डायरेक्टर के तौर पर नियुक्त किया है अगले तीन साल के लिए। साथ ही इन्होंने एक डिसीजन और लिया, जो appointments committee of the cabinet है, इसने एक डिसीजन और लिया है कि जो अनिकेत गोविंद मंदवगाने, इनकी जो अपॉइंटमेंट की गई थी पीएमओ में डिप्टी सेक्रेटरी के रूप में, इसको कैंसिल कर दिया गया है। Prerna is a flagship HR initiative of which public sector bank? Prerna किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक की प्रमुख एचआर पहल है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। जानिएगा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने अपने फ्लैगशिप एचआर इनिशिएटिव जिसका नाम प्रेरणा है, इसके तहत एक मैन फोकस्ड कमेटी लॉन्च की है जिसका नाम है कमेटी का एम्पावर हिम। तो देखिए जो एम्पावर हिम, ये यूनियन बैंक की जो कैरियर फोकस्ड कमेटी है, इसका मकसद ये है कि ग्रास रूट लेवल पर जितने भी इश्यूज़ हैं कर्मचारियों से संबंधित या बैंक से संबंधित, उनको टैकल किया जाए, उनको सोल्व किया जाए। तो यहाँ पर कोई भी हो, कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी एम्प्लॉई हो, वो अपने कंसर्न और अपनी नीड्स बता सकता है इस कमेटी को, और ये कमेटी हर एक एम्प्लॉई को काउंसिल करेगी, उनको एनकरेज करेगी कि लीडरशिप रोल में आप अपने को पार्टिसिपेट कीजिए।
बाकी आपको जानना चाहिए जो यूनियन प्रेरणा है, जो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का एचआर इनिशिएटिव है, इसका मकसद यही रहता है कि प्रोडक्टिविटी बढ़ाना। यूनियन बैंक से संबंधित हमने एक महत्वपूर्ण करंट अफेयर ये देखा कि यूनियन बैंक ने अपने आप को टॉप थ्री पब्लिक सेक्टर बैंक्स में लाने के लिए रेस गोल सेट किए हुए हैं। ये हाल ही में हमने देखा था और यूनियन बैंक से संबंधित जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स होते हैं वो भी हमने देखे थे। Which of the following topped the auction for 5G in India? निम्नलिखित में से कौन भारत में 5G की नीलामी नीलामी में सबसे ऊपर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है जियो। तो जानिएगा भारत का biggest ever auction of telecom spectrum, इसमें 1.5 लाख करोड़ रुपीस की बिड्स लगी हैं और मुकेश अंबानी के रिलायंस जियो ने यहाँ पर अठासी हज़ार अठहत्तर करोड़ रुपए की बिड लगाई है चौबीस हज़ार सात सौ चालीस मेगाहर्ट्ज़ के लिए, बैंड्स के लिए। गौतम अडानी जो ग्रुप है इसने 212 करोड़ रुपए की बिड लगाई है 400 मेगाहर्ट्ज़ के लिए। सुनील भारती मित्तल का जो भारती एयरटेल है इसने तिरालीस हज़ार चौरासी करोड़ रुपए की बिड लगाई। वहीं वोडाफोन आइडिया लिमिटेड ने अट्ठारह हज़ार सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए की बिड लगाई है। टेलीकॉम मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने ये बताया कि बहत्तर हज़ार अट्ठानवे मेगा हर्ट्ज़ के स्पेक्ट्रम ऑफर किए गए थे टेन बैंड्स के अक्रॉस और इक्यावन हज़ार दो सौ छत्तीस मेगा हर्ट्ज़ के स्पेक्ट्रम सोल्ड आउट हो चुके हैं, यानी कि 71% सोल्ड हो चुके हैं। आपको जानना चाहिए 5G सर्विसेज भारत में अक्टूबर 2022 तक लागू हो जाएगी। Steel Ministry has constituted an advisory committee for secondary steel under the chairmanship of which of the following? इस्पात मंत्रालय ने निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में द्वितीयक इस्पात के लिए एक सलाहकार समिति का गठन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है ज्योतिरादित्य सिंधिया। तो देखिए मिनिस्ट्री ऑफ स्टील ने एक एडवाइजरी कमेटी बनाई है सेकेंडरी स्टील के लिए और इसकी चेयरमैनशिप करेंगे minister of civil aviation and steel Jyotiraditya Scindia. तो स्टील सेक्टर में खास करके सेकेंडरी स्टील इंडस्ट्री से संबंधित जो भी इश्यूज हैं उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा और रेक्टिफाई किया जाएगा। सेकेंडरी स्टील मतलब जो आयरन स्क्रैप होता है ना, उससे जो स्टील बनता है, यानी कि प्रॉपर तरीके से स्टैंडर्ड फॉलो नहीं किए जाते हैं, इसलिए ये चीप भी होता है, लेकिन इतनी अच्छी क्वालिटी इसकी नहीं होती है। प्राइमरी स्टील जो होता है उसमें स्टैंडर्ड अच्छे से फॉलो किए जाते हैं और इससे तो थोड़ा महंगा होता है और क्वालिटी भी काफ़ी सॉलिड होती है। Which of the following will, ro will roll out the first in India seating system for Vande Bharat Express trains from September 2022? निम्नलिखित में से कौन सितंबर 2022 से वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों के लिए first in India seating system शुरू करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है टाटा स्टील।
देखिए टाटा ग्रुप सितंबर 2022 से first in India seating system इसको लॉन्च करेगा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन्स के लिए और ये फिस्कल ईयर 2016 तक रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेक्टर में 3000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने की भी सोच रहा है। टाटा ग्रुप की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए टाटा स्टील को जो है 145 करोड़ रुपए का ये पूरा प्रोजेक्ट मिला है कि आप सीटिंग सिस्टम बनाइए वंदे भारत एक्सप्रेस के लिए, जो मतलब भारत में ही बने ये। वंदे भारत एक्सप्रेस के बारे में आप जानते हैं, इसे ट्रेन 18 के नाम से भी जानते हैं। न्यू दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी कटरा के बीच में चलती है और एक चलती है न्यू दिल्ली से वाराणसी के बीच में। इसको जो डिजाइन और मैन्युफैक्चर किया गया है ये इंटीग्रल कोच फैक्ट्री पेरम्बूर द्वारा किया गया है और जो इसकी मैक्सिमम स्पीड है ये 130 किलोमीटर पर आवर की है। Indian Navy and which institution have signed an MOU to collaborate on aviation research and development? भारतीय नौसेना और किस संस्थान ने विमानन अनुसंधान और विकास पर सहयोग करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन डी है आईएससी बेंगलुरु। तो देखिए एविएशन रिसर्च एंड डेवलपमेंट के क्षेत्र में सहयोग करने के लिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस और इंडियन नेवी ने एमओयू साइन किया है। Which state has launched Mission, Mission Bhumiputra, a digital way to issue digitalized caste certificates to students? किस राज्य ने छात्रों को डिजिटल जाति जाति माफ कीजिएगा जाली निकल गया, जाली प्रमाण पत्र। किस राज्य ने छात्रों को डिजिटल जाति प्रमाण पत्र जारी करने का एक डिजिटल तरीका मिशन भूमिपुत्र लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा आसाम। तो देखिए स्टूडेंट्स को डिजिटलाइज्ड कास्ट सर्टिफिकेट्स देने के लिए आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा, इन्होंने मिशन भूमिपुत्र लॉन्च किया है और इसी के तहत भूमिपुत्र पोर्टल भी इनॉग्रेट किया गया है। तो यहीं से कास्ट सर्टिफिकेट अपने निकाल सकते हैं। आसाम के बारे में हमने पढ़ा है कई बार, कैपिटल दिसपुर है, गवर्नर जगदीश मुखी हैं, चीफ मिनिस्टर जैसा मैंने आपको बताया हिमंत बिस्वा शर्मा है। आसाम से संबंधित हमने दो महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स पढ़े। एक तो ये कि आसाम के सीएम ने हाल ही में इंडिजिनस वीवर्स के लिए स्वनिर्भर नारी स्कीम लॉन्च की। साथ ही हमने ये भी देखा कि असम गवर्नमेंट ने बराक वैली में सेकेंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी अप्रूव कर दिया है और इस ये वाइल्ड सेंचुरी का नाम क्या होगा? Barak Bhuvan wildlife sanctuary. Which of the following has partnered with the SVC Bank for empowering MSMEs? निम्नलिखित में से किसने MSMEs को सशक्त बनाने के लिए SVC बैंक के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन सी है सिडबी। तो देखिए SVC कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड और small industries development bank in India यानी कि सिडबी, इन्होंने अनाउंस किया है कि हम एक पार्टनरशिप कर रहे हैं जिसके तहत सिडबी रिफाइनेंस फैसिलिटी को एक्सटेंड करेगा एसवीसी बैंक को।
ताकि एमएसएमईज को जो क्रेडिट है वो प्रॉपर तरीके से मिल सके। एसवीसी का मतलब क्या हो, क्या है? Shamrao Vithal cooperative bank limited, और ये मुंबई महाराष्ट्र बेस्ड बैंक है। आशीष सिंघल इसके एमडी हैं। बात करें सिडबी की तो हेडक्वार्टर्स लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। Chairman and MD Shiva Subramaniam Raman है और इसकी स्थापना 2 अप्रैल 1990 को हुई थी। Prime Minister Narendra Modi and President of Maldives Ibrahim Mohamed Solih has have in August 2022 signed how many agreements? अगस्त 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोली ने कितने समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन बी है 6। ये हैव है, यहाँ पर हैव. जानेगा इंडिया और मालदीव ने 6 पैक्ट्स साइन किए हैं, डिफेंस से संबंधित हैं, कुछ साइबर सिक्योरिटी से संबंधित हैं, ताकि इंडियन ओशन रीजन में स्टेबिलिटी बनी रहे। आपको बता दें जो मालदीव्स के जो ये चीफ हैं मिस्टर शोली, जिनका नाम अभी बताया आपको, तो ये first head of the state या फिर गवर्नमेंट बन गए हैं जिन्होंने प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के साथ मुलाकात की है। आपको बता दें इंडिया ने नई लाइन ऑफ क्रेडिट भी अनाउंस की है मालदीव्स के लिए, जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं, और ये लाइन ऑफ क्रेडिट कितने की है? 100 मिलियन यूएस डॉलर की। बाकी आपको भी जानना चाहिए कि ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट ये मालदीव से संबंधित है और 500 मिलियन यूएस डॉलर का ये प्रोजेक्ट है और ये भारत द्वारा फाइनेंस किया जा रहा है। Which of the following has signed an MOU with National Tiger Conservation Authority NTCA for transcontinental relocation of cheetahs in its historical range in India? निम्नलिखित में से किसने भारत में अपनी ऐतिहासिक सीमा में चीता के अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण के लिए राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, इंडियन ऑयल। तो देखिए इंडियन ऑयल ने यहाँ पर एमओयू साइन किया है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के साथ, किस लिए? ट्रांसकॉन्टिनेंटल रिलोकेशन ऑफ चीता, इसके लिए। तो भारत में अफ्रीका जो महाद्वीप है वहाँ से हमारे यहाँ आ रहे हैं, तो उससे संबंधित ये एमओयू साइन किया गया है। ये एमओयू किसके बीच किया गया? एक तो जो इंडियन ऑयल के चेयरमैन है एस एम वैद्य और additional director of general project tiger and member secretary NTCA doctor S P Yadav, इनके बीच में। तो इसमें जो है इंडियन ऑयल ये आने वाले 4 सालों में चीता के introduction, habitat management and production, eco development, staff training, veterinary health care, इन सभी के लिए 50.22 करोड़ रुपीस कंट्रीब्यूट करेगा। और इस तरह से इंडियन ऑयल ये फर्स्ट कॉरपोरेट फर्म बन गई है जो अपने सीएसआर इनिशिएटिव के तहत प्रोजेक्ट चीता को सपोर्ट कर रही है। बाकी प्रोजेक्ट चीता के बारे में हम कई बार पढ़ चुके हैं हाल ही में कि 8 से 10 चीता जो हैं नामीबिया और साउथ अफ्रीका से आ रहे हैं कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में।
India will host diplomats of the 15 nation UN Security Council for a special meeting on counter terrorism in which month? Bharat इस साल किस महीने में आतंकवाद विरोध विषय पर एक विशेष बैठक के लिए 15 देशों के संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के राजनयिकों की मेजबानी करेगा? सही आंसर ऑप्शन ए है अक्टूबर। तो देखिए इंडिया इस बार 29 अक्टूबर 2022 को जो 15 नेशंस यूएन सिक्योरिटी काउंसिल हैं, इसमें जो डिप्लोमेट्स हैं उनको होस्ट करेगा और ये मीटिंग किससे संबंधित होगी? काउंटर टेररिज्म से संबंधित। आपको बता दें जो भारत का टेन्योर है ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, ये इस बार दिसंबर में जो है ख़त्म हो जाएगा। तो दो साल की टर्म थी भारत की इसमें। बाकी आपको जानना चाहिए कि India security council counter terrorism committee की अध्यक्षता कर रहा है 2022 में, और अक्टूबर में जो 15 नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है इसके जो डिप्लोमेट्स हैं उनको होस्ट करेगा। तो फिलहाल कौन कौन है 15 मेंबर? पांच तो यही है permanent, China, France, Russia, UK, USA. बाकी कौन है 10? ये सभी, Albania, Brazil, Gabon, Ghana, India, Ireland, Kenya, Mexico, Norway and UAE. Banks have written off loans worth about how many crore rupees in the last five financial years? बैंकों ने पिछले पाँच वित्तीय वर्षों में लगभग कितने करोड़ रुपए के ऋण को बट्टे खाते में डाला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा टेन लाख करोड़ रुपीस। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि पिछले जो पांच फाइनेंशियल ईयर्स हैं तो इसमें बैंक्स ने जो लोन्स हैं उनको राइट ऑफ किया है। राइट ऑफ का मतलब बट्टे खाते में डालना, इसको हिंदी में बोलते हैं बट्टे खाते में डालना। तो कितना राइट ऑफ किया है लोन? ये है टेन लाख करोड़ रुपीस का। अगर हम 2020-21 की बात करें तो दो लाख दो हज़ार सात सौ इक्यासी करोड़ रुपए का लोन राइट ऑफ किया था, यानी कि बट्टे खाते में डाला था। उसके कंपेयर में यदि हम 2021-22 की बात करें तो इसमें थोड़ा कम हुआ है, एक लाख सत्तावन हज़ार छियानवे करोड़ रुपीज़ राइट ऑफ किया गया है। वहीं इसमें यह बताया गया कि 2019-20 की अमाउंट दी गई है, कितनी राइट ऑफ किया गया था, और हाईएस्ट अगर पिछले पाँच सालों की बात करें तो 2018-19 में हाईएस्ट रहा जिसको राइट ऑफ किया गया, दो लाख छत्तीस हज़ार दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए बैंकों ने राइट ऑफ कर दिया, बट्टे खाते में डाल दिया। और अगर हम बात करें विलफुल डिफॉल्टर्स की, सबसे ज़्यादा विलफुल डिफॉल्टर्स किस फाइनेंशियल ईयर में रिपोर्ट किए गए, तो 2020-21 में ये रहे 2840। और साथ ही ये भी जानना चाहिए कि जो टोटल जो राइट ऑफ किया गया है, अगर हम कंप्लीट बैंक की बात करें मतलब प्राइवेट और पब्लिक, तो केवल पब्लिक सेक्टर बैंक्स द्वारा ही 75% राइट ऑफ किया गया है।
और अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा विलफुल डिफ़ॉल्टर, अगर हम सूची की बात करें तो सबसे टॉप पर कौन रहा? गीतांजलि जेम्स लिमिटेड। तो विलफुल डिफ़ॉल्टर्स के मामलों में सबसे नंबर वन पर ये है। विलफुल डिफ़ॉल्टर्स क्या होते हैं? देखिए, एक तो डिफ़ॉल्टर होते हैं, उन्होंने कुछ पैसा लिया है वो वापस नहीं कर पा रहे हैं, या तो उनकी नौकरी चली गई है या फिर घर में जो इकलौता कमाने वाला था उसकी मृत्यु हो गई है, इस तरह का कुछ सरकमस्टेंसेस बन गए हैं तो वो डिफ़ॉल्टर हो जाता है। विलफुल डिफ़ॉल्टर क्या होता है? विलफुल डिफ़ॉल्टर मतलब आप पैसा चुका सकते हैं पर आप चुका नहीं रहे हैं। आप सक्षम हैं कि आप पैसा चुका दें जो आपने लिया है, पर आप चुका नहीं रहे हैं, उसको बोलते हैं विलफुल डिफ़ॉल्टर। अब ये बट्टा खाता या फिर राइट ऑफ क्या होता है? राइट ऑफ मतलब अपनी बैलेंस शीट को जो है क्लीन करने के लिए, अपनी बैलेंस शीट को क्लीन करने के लिए बैंक क्या करते हैं, लोन को बट्टे खाते में डाल देते हैं। पहले कोई लोन किसी ने लिया है, वो लोन की पेमेंट वापस नहीं आ रही है, वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन गया, एनपीए बन गया, फिर चार साल हो गए, उसके बाद क्या किया बैंक ने, उनको अपनी बैलेंस शीट क्लियर करने के लिए, साफ़ सुथरी बनाने के लिए, उसको अच्छे से प्रॉपर बनाने के लिए उसको बट्टे खाते में डाल दिया। ठीक है, अब बट्टे खाते में डाल दिया, इसका मतलब ये नहीं कि राइट ऑफ हो गया, इसका मतलब ये नहीं कि वो बैंक जो है उसने माफ़ कर दिया, उस पर लीगल कार्रवाई होगी, जिसने लिया है उसके खिलाफ एक्शन लिए जाएंगे, क्योंकि उसने कुछ कोलेट्रल भी तो रखा होगा बैंक के पास, तो उसको बेचा जाएगा या फिर बैंक जो इस तरह से भी यूज़ करे ऐसा होगा। तो यही मतलब होता है राइट ऑफ में और वेव ऑफ में। यदि लोन वेव ऑफ किया जा रहा है, जो कि पॉलिटिकल पार्टीज़ करती हैं वादा, उसका मतलब है कि आपको कोलेट्रल जो आपने बैंक में रखा हुआ है वो भी आपको वापस मिल जाएगा और किसी भी तरह का लीगल एक्शन आपके ऊपर नहीं लिया जाएगा। बल्कि राइट ऑफ में क्या होता है, लीगल एक्शन लिया जाएगा आपके ऊपर, ऐसा नहीं है कि आपका लोन माफ़ कर दिया और जो कोलेट्रल है वो भी जब्त रहेगी बैंक के पास। तो ये अंतर होता है राइट ऑफ और वेव ऑफ में। Name the founder of Udayavani, a popular Kannada daily who passed away recently. लोकप्रिय लोकप्रिय कन्नड़ दैनिक उदयवाणी के संस्थापक का नाम बताइए, इनका हाल ही में निधन हो गया। सही आंसर ऑप्शन डी है टी मोहनदास एम पाई। तो देखिए टी मोहनदास एम पाई जो कि उदयवाणी, ये काफ़ी पॉपुलर कन्नड़ डेली है और इनके फाउंडर रहे हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया है 89 की एज में। आपको बता दें ये doctor T M A Pai foundation और मणिपाल मीडिया नेटवर्क इसके प्रेसिडेंट के तौर पर कार्यरत थे। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चन के आंसर देखेंगे। Who is the union steel minister? Answer is Jyotiraditya Scindia. Kruger National Park is located in which country? South Africa. Who designed the Indian national flag and in which year? Pingali Venkayya in 1921. What is OIS technology used in smartphones and cameras? Optical image stabilization. Indian Air Force says it will retire all squadrons of MiG-21 by 2025. What's the length of India's first Indian aircraft carrier Vikrant? Answer is 262 meters.
Which company will spend 75,000 crore rupees in 5 years on renewables? Answer is Tata Power. Who broke Bahadur Prasad's 5000 meter national record, clocking 13 minutes and 25.65 seconds in USA? Answer is Avinash Sable. आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे। Who is the president of Taiwan? Kakadu National Park is located in which country? Acinonyx jubatus jubatus is the scientific name of who assumed the additional charge of Director General of Indo-Tibetan Border Police. On August 2, 2022, India organized Tiranga Utsav to mark which birth anniversary of Pingali Venkayya? तो आपको बताना है कौन सी बर्थ एनिवर्सरी हमने बनाई है, यानी 150वीं, 145वीं, 140वीं। Name the Al Qaeda chief, mastermind of the September 11, 2001 attacks, who was killed during a drone strike in Kabul by the United States. ISRO successfully launched 345 foreign satellites from 34 countries on board PSLV and has earned million dollars in foreign exchange by launching satellites for global clients. आपको बताना है इसरो ने फॉरेन सैटेलाइट्स को लॉन्च करके कितना पैसा कमाया है, मिलियन डॉलर्स में आपको बताना है। अच्छा, ये जो नेशनल पार्क है ना, मैं सोच रहा हूँ कि 10 से 15 नेशनल पार्क हैं, ये काफ़ी महत्वपूर्ण हैं वर्ल्ड के नेशनल पार्क। ये पूछ लेते हैं स्ट्रेटेजी के में ना, कई बार देखने के लिए मिला है, तो इनको कवर करेंगे आने वाले दिन में। 10-11 नेशनल पार्क हैं ये जो महत्वपूर्ण है पूरे वर्ल्ड में, तो इसलिए आप इनको मिस मत कीजिएगा, एक जगह इनको लिखते जाइएगा। एक तो हमने कल किया, अब एक ये आज हो गया, तो आ, आने वाले दिनों में करते रहेंगे इनको। 10 से 11 हैं, ठीक है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा इनको। तो कोशिश कीजिएगा सभी क्वेश्चन के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कराएं। साथ ही current affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.